दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इमेजिंग होने वाली है आज की वीडियो के अंदर हम फैयर प्रूफ पेपर को तयार करेंगे वो भी कागज से यानी रद्दी से कागज से हम एक ऐसा फैयर प्रूफ पेपर को तयार करेंगे जो आग से भी नहीं जलेगा व और तीन हमारे पास बोटल है मिनेगर की जो कि सभी को मिक्स करके फैर प्रूफ पेपर तयार होगा करके और तयार होगा जार होगा थाजर होगा होगा ठाजर आज है पुल कर दो होगा है अड़ होगा झाल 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 तो यह है हमारा कुछ फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पर हमने यह जो फैर प्रूफ पेपर है वो तैयार कर लिया है बाकी हमारा यह तैयार काफी दिनों से रखा हुआ था बाकी हमें इसका एक्स्ट्रीम टैस्ट लेना था तो इसके लिए हमें चाहिए था कुछ सामान जो कि हमारे पास नहीं था इस वे से हम उसे थोड़ा सा लेट ला पाएं बाकी अभी हमारे पास वो सब समान है और अब इसका फाइनल टैस्ट हम देख से दोस्तों इसका एक्स्ट्रीम टैस्ट लेने के लिए हमारे पास यहाँ पर गैस टोड़्च है गैस टोड़ की मरस्ते से जलाने की कोसिस करें प्रेसर के उपर हैं को अब आप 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 मेरे घैस टोड़ते भी काफी प्रेसर के उपर है और आप देशकते हैं अभी तक इसके अंदर आख नहीं लगी दोस्तों यहां पर आपने किलेडी यह चीज देखे ली यहां पर जो यह हमारा फैर प्रूफ पेपर था इसमें सिरफ यह काला पड़ा है यहां से यह काला पड़ा है बाकी इसके अंदर आग नहीं लगी यानि जो फैर प्रूफ पेपर है हमारा पूरी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है जो वैसा कुछ अगर वैसा कुछ होता तो इसके अंदर अब तक आग लग जाती ठीक है वह आग लगने के बाद जलने शुरू है था क्योंकि गैस टोड़ चीए इतने प्रिसर इसका आप देखें इसकी कितनी तेज आग होती है फिर भी इसकी मेश से भी यह नहीं जल रहा त पीछे से यह बिल्कुल भी हीट नहीं है यानि हलका सा भी घर्म नहीं ऊठीक है यह हीट प्रूब बहुद और जो अगे से प्रूब कर और पिछली दरब भी इसके घर नहीं आरे है मैं आराम से अपने हाथ को रग पार रहा हूं हो उल्ठा भी और यहां पडेख सकते हैं बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल हलकी सी इस साइड से लेयर जो है वह काली हुई है यहाई आपको पसंद आई तो लाइक करने शाहां को सब्सक्राइब जूरूर से कर लेना यहाँ पर आपको रेगी और आपका कोई सवाल या फिर आप हमें कुछ बताने चाहते हो तो कमे बते ही तूसे हो आपदाने शाहते हैं आप हमें शाहते हैं जसा करो दोना वाड़